हिंद दोस्तों, तो आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल GARUD पर। तो आज हम लोग स्पेशल टेस्ट नंबर 19 करने जा रहे हैं। इसके अंदर हम डेली 50 क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। तो आज हमारा 950 नंबर तक के क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है, यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? तो जो यूनानी आए थे उनको भारत से बाहर निकालने वाला राजा था चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने यूनानियों को भारत से बाहर निकाल दिया था। और चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय है वो श्रवण बेलगोला के अंदर बिताया था। श्रवण बेलगोला के अंदर अपना अंतिम समय बिताया था, जो कि कर्नाटक के अंदर स्थित है। और चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र का नाम क्या था? पुत्र था इसका बिंदुसार। बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था बिंदुसार। और बिंदुसार के पुत्र का नाम क्या था? अशोक। बिंदुसार के पुत्र का नाम था अशोक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिंदुसार की शासन के दौरान अशांति कहाँ पर थी? यानी बिंदुसार के शासन के दौरान कहाँ पर अशांति थी? तो जो तक्षशिला है ये इसका सही आंसर हो जाएगा। तक्षशिला के अंदर उस समय बिंदुसार के समय अशांति थी और इस अशांति को शांत करने के लिए इसने अशोक को यहाँ पर तक्षशिला के अंदर भेजा था। किसको भेजा था? अशोक को भेजा था तक्षशिला के अंदर। अगला क्वेश्चन है, अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना के बाद आया था? तो जो अशोक है उसकी जो प्रशासनिक नीति थी, भेरी घोष सी, भेरी घोष की जो नीति थी उसको धम्मघोष के अंदर उसने अपना लिया था और उसका जो परिवर्तन है वो आया था कलिंग युद्ध के बाद आया था। यानी कलिंग युद्ध जो दो सौ इकसठ बीसी के अंदर हुआ था, दो सौ इकसठ बीसी के युद्ध, युद्ध हुआ था कलिंग युद्ध, और उसके बाद अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन आ गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, देवानाम प्रियदर्शी किसका नाम था? तो जो देवानाम प्रियदर्शी है ये किसका नाम था? ये था अशोक का उपनाम था देवानाम प्रियदर्शी। तो इसका सही आंसर होगा अशोक। अगला क्वेश्चन है, किस शिलालेख अशोक के कलिंग युद्ध के हताहत होने का उल्लेख मिलता है? यानी किस शिलालेख के अंदर अशोक का जो कलिंग युद्ध के बाद जो हताहत होता है उसका उल्लेख मिलता है? तो ये मिलता है शिला राजादेश तेरह नंबर के शिलालेख के अंदर, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत कौन सा था? यानी चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन सा यूनानी राजदूत आया था? तो वो आया था मेगस्थनीज। और मेगस्थनीज किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के। और इसने एक पुस्तक लिखी थी, कौन सी? इंडिका नाम की एक पुस्तिका लिखी थी, कौन सी? इंडिका। मेगस्थनीज ने लिखी थी और किसके समय आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया था? यानी अशोक है उसने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म को अपनाया था? तो ये अपनाया था उपगुप्त के द्वारा। उपगुप्त से ये प्रभावित हुआ था और इसने बौद्ध धर्म को अपना लिया था।
अगला क्वेश्चन है, चाणक्य किस विद्या केंद्र से संबंधित थे? तो जो चाणक्य है वो तक्षशिला के, तक्षशिला जो विद्या केंद्र था इसके अंदर आचार्य थे। अगला क्वेश्चन है, आनंद मठ के रचयिता कौन थे? तो जो आनंद मठ है उसके रचयिता थे बंकिम चंद्र चटर्जी और आनंद मठ को स्वतंत्रता सेनानियों का प्रेरणा स्रोत भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आनंद मठ में बंकिम चंद्र चटर्जी ने बंगाल के किस विद्रोह का विशेष उल्लेख किया है? तो जो सन्यासी विद्रोह था बंगाल का, उसका उसका उल्लेख आनंद मठ के अंदर बंकिम चंद्र चटर्जी ने किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अभिनव भारत संस्था की स्थापना किसने की थी? तो अभिनव भारत संस्था है, इसकी स्थापना हुई थी 1904 के अंदर। 1904 के अंदर दामोदर सावरकर ने अभिनव भारत संस्था की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान कौन से देश का है? तो सबसे बड़ा जो लिखित संविधान है वो है भारत देश का। सबसे बड़ा है लिखित संविधान भारत का। और सबसे पहला किसका है? यह है अमेरिका का। पहला है अमेरिका का और सबसे बड़ा लिखित है भारत का। अगला क्वेश्चन है, संघवाद कहाँ से लिया गया है? तो जो संघवाद की जो प्रणाली है वो ली गई है कनाडा से। कनाडा से लिया गया है संघवाद की प्रणाली। और आयरलैंड से क्या लिया गया है? नीति निदेशक तत्व। जो नीति निदेशक तत्व है वो आयरलैंड से लिए गए। अगला क्वेश्चन है, संविधान किस तिथि को लागू हुआ था? तो जो संविधान है वो हुआ था मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी को और 2006 विक्रमी उस समय था, तो उस समय इस संविधान को लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विधानसभा में सॉरी संविधान सभा में संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो जो संविधान सभा थी इसके अंदर हैदराबाद जो रियासत थी इसके जो देशी देशी रियासत के प्रतिनिधि थे इन्होंने भाग नहीं लिया था संविधान सभा के अंदर। अगला क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा का गठन करने का आधार क्या था? तो भारत की जो संविधान सभा थी उसका गठन करने का अधिकार था कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस के द्वारा संविधान सभा का गठन करने का आधार था। अगला क्वेश्चन है, भारत का संविधान किस प्रकार का है? तो भारत का संविधान कठोर भी है और लचीला भी है। तो भारत का संविधान है कठोर और लचीला। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान की उद्देशिका का स्रोत क्या है? तो भारत की जो उद्देशिका यानी प्रस्तावना है, इसको संविधान की आत्मा कहा जाता है और प्रस्तावना उद्देशिका को कहते हैं। और इसका जो स्रोत है वो कौन सा है? अमेरिकी संविधान से इसको लिया गया है। यानी भारत की जो प्रस्तावना है संविधान की, उसको कहाँ से लिया गया है? अमेरिकी संविधान से। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान को बनने में कितना समय लगा था? तो भारत के संविधान को बनने में लगे लगे थे दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन इसको समय लगा था। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली कहाँ से ली गई है?
तो राष्ट्रपति के जो चुनाव की प्रणाली है वो ली गई है आयरलैंड से। आयरलैंड से ली गई है राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो जो संविधान दिवस है ये मनाया जाता है छब्बीस नवंबर को। छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है संविधान दिवस। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितने भाग है? तो भारतीय संविधान के अंदर बाईस भाग है, बारह अनुसूचियां हैं और तीन सौ पचानवे अनुच्छेद है। अगला क्वेश्चन है, भारत की मुख्य भूमि का अक्षांश कितना फैला हुआ है? तो भारत की जो मुख्य भूमि का अक्षांश है वो फैला हुआ है आठ डिग्री चार उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर की ओर फैला हुआ है। इतना भारत का मुख्य अक्षांश फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन है, भारत की स्थलाकृति के मानचित्र कौन बनाता है? तो जो भारत की स्थलाकृति के मानचित्र है वो बनाता है भारतीय सर्वेक्षण विभाग। भारतीय सर्वेक्षण विभाग के द्वारा स्थलाकृति चित्र बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय सीमा रेखा किस पर अपनाई जाती है? तो जो भारत की मानक समय सीमा रेखा है वो अपनाई जाती है साढ़े बयासी डिग्री पूर्व की ओर, ईस्ट की ओर अपनाई जाती है। और कितने घंटे आगे है? ये ग्रीनविच सीमा रेखा से साढ़े पाँच घंटे आगे है भारतीय मानक समय सीमा रेखा। अगला क्वेश्चन है, भारत का दक्षिण छोर का नाम क्या है? तो भारत का जो दक्षिणतम छोर है उसका नाम है इंदिरा पॉइंट, या इसको कहते हैं पिगमेलियन पॉइंट। पिगमेलियन पॉइंट या इंदिरा पॉइंट है भारत का दक्षिणतम छोर, इसको कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ। तो भारत का जो स्थान है वो कितना है? सातवां, सातवें नंबर पर आता है भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से, और जनसंख्या की दृष्टि से दूसरे नंबर पर। अगला क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल पाकिस्तान से कितना गुना है? तो भारत का जो क्षेत्रफल है वो पाकिस्तान से चार गुना बड़ा है। भारत, भारत पाकिस्तान से चार गुना बड़ा है। अगला क्वेश्चन है, पाक जल संधि किन दो देशों के बीच में है? तो जो पाक जल संधि है यह है भारत और श्रीलंका के बीच। भारत और श्रीलंका के बीच है और मन्नार की खाड़ी के अंदर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत की सीमा सबसे कम किस देश के साथ साझा करता है? तो भारत की सीमा सबसे कम जो जिस, जिस देश के साथ लगती है वो है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान के साथ सबसे कम सीमा लगती है भारत की, और सबसे ज़्यादा लगती है बांग्लादेश के साथ। बांग्लादेश के साथ सबसे ज़्यादा लगती है भारत की सीमा। अगला क्वेश्चन है, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष हुआ था? तो क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था 2005 के अंदर। अगला क्वेश्चन है, युद्ध अभ्यास भारत और किसके बीच होता है? तो जो युद्ध अभ्यास है वो होता है अमेरिका के और भारत के बीच में होता है। अगला क्वेश्चन है, खंजर भारत और किसके बीच होता है? तो जो खंजर युद्ध अभ्यास है वो भारत और किर्गिस्तान के बीच होता है। भारत और किर्गिस्तान के बीच होता है खंजर युद्ध अभ्यास। अगला क्वेश्चन है, डेजर्ट ईगल भारत और किसके बीच होता है? तो डेजर्ट ईगल संयुक्त अरब अमीरात और भारत के बीच होता है युद्ध अभ्यास।
अगला क्वेश्चन है, सिंधु जल समझौता कब हुआ था? तो सिंधु जल समझौता है वो हुआ था 1960 के अंदर। 1960 में हुआ सिंधु जल समझौता। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे लंबी महाद्वीपीय रेल कौन सी है? तो विश्व के अंदर सबसे लंबी महाद्वीपीय जो रेलवे है वो है ट्रांस साइबेरियन रेलवे, और ये रूस रूस के अंदर है और रूस के मास्को को व्लादिवोस्टोक से जोड़ती है। अगला क्वेश्चन है, ज़ीरो पॉइंट किस, सॉरी यहाँ पर रेल होगा, रेल से संबंधित है, किस रेल से संबंधित है? तो ज़ीरो पॉइंट है वो थार एक्सप्रेस से संबंधित है। जब थार एक्सप्रेस भारत के अंदर प्रवेश करती है तो वहाँ पर उसकी चेकिंग की जाती है, जिसे कहते हैं ज़ीरो पॉइंट। अगला क्वेश्चन है, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? तो भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी को, और ये कहाँ पर है? इटली के अंदर स्थित है स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी, और यह हर समय धधकती रहती है, इस कारण से इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस देश का राष्ट्रीय पशु गाय है? तो जो नेपाल है इसका राष्ट्रीय पशु क्या है? गाय है। और भारत का क्या है? बाघ है। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। अगला क्वेश्चन है, प्रदूषण के संबंध में पीपीएम का पूर्ण रूप क्या है? तो पीपीएम का प्रदूषण के संबंध में पीपीएम का पूर्ण रूप होता है parts per million. Parts per million होता है पीपीएम का फुल फॉर्म। अगला क्वेश्चन है, वायु सदैव गमन करती है। तो जो वायु है ये सदैव कहाँ से कहाँ गमन करती है? तो ये अधिक दाब से कम दाब की ओर गमन करेगी हमेशा वायु। वायु हमेशा अधिक दाब से कम कम दाब की ओर गमन करती है। अगला क्वेश्चन है, गर्म वायु सदैव क्या होगी? तो गर्म वायु है वो हमेशा कहाँ पर ऊपर उठेगी, इसीलिए गर्म वायु हमेशा ऊपर रहती है और गर्म वायु हमेशा गर्म करने पर ऊपर उठेगी। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश का वेग कितना होता है? तो प्रकाश का वेग होता है तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड। यहाँ पर ध्यान रखना मीटर पर सेकंड होता है, इसका जो मात्रक होता है मीटर पर सेकंड, और तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड। अगला क्वेश्चन है, उत्तल और अवतल दर्पण किसके उदाहरण है? तो जो उत्तल और अवतल दर्पण होते हैं ये होते हैं गोलीय दर्पण के उदाहरण। यानी किसी गोल गोलीय दर्पण को लेते हैं और अगर इसको हम काट दें तो ये उत्तल और अवतल दर्पण इससे बनाए जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, वाहनों में पीछे से आने वाली वस्तुओं को देखने के लिए किस प्रकार के दर्पण है उसका प्रयोग किया जाता है? तो वाहनों से पीछे से आने वाली वस्तुओं को देखने के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि ये जो वस्तुएँ होती है उनको मोटी करके दिखाता है। अगला क्वेश्चन है, सजीव का मूल अभिलक्षण क्या होता है? तो सजीव है उसका मूल अभिलक्षण होता है सांस लेना, यानी सांस लेना सजीव का एक मूल अभिलक्षण होता है जिससे हम उसे पहचान सकते हैं कि ये सजीव है या निर्जीव। अगला क्वेश्चन है, श्वसन कैसी प्रक्रिया है? तो श्वसन है वो है अपचयी प्रक्रिया, अपचयी प्रक्रिया के अंदर आता है और इसके अंदर एटीपी का निर्माण होता है। और अपचयी प्रक्रिया में दो प्रकार के श्वसन होते हैं, एक तो होता है ऑक्सी श्वसन जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में, और एक होता है अनॉक्सी अनॉक्सी श्वसन। जो अनॉक्सी श्वसन होता है वो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है।
अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तो मानव शरीर के अंदर सबसे लंबी कोशिका होती है तंत्रिका कोशिका। तंत्रिका कोशिका 90 सेंटीमीटर इतनी लंबी हो सकती है तंत्रिका कोशिका। और अगला क्वेश्चन है, मायोपिया रोग कहाँ पर होता है? तो मायोपिया रोग क्या होता है? नेत्र के अंदर होता है, आँख में हो जाता है और इसको निकट दृष्टि दोष और इसके अंदर जो निकट की वस्तुएं हैं वो तो साफ दिखाई देती है, लेकिन जो दूर की वस्तुएं होती है वो दिखाई नहीं देती है। अगला और लास्ट क्वेश्चन है, बुद्धि का केंद्र कहाँ पर होता है? तो जो बुद्धि या स्मरण शक्ति या याद रखने की जो क्षमता है वो कहाँ पर होती है? पर मस्तिष्क के अंदर होती है, जो कि मस्तिष्क का एक भाग होता है और पर मस्तिष्क के अंदर बुद्धि का केंद्र होता है। तो ये थे आज के अपने क्वेश्चंस। तो ये क्वेश्चंस आपको कैसे लगे हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। एंड अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें वीडियो को लाइक करें। एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेवे। And thanks for watching this video.